Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. इस चैनल पे पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए। पिछली वीडियो में हमने दो वेरी इंपॉर्टेंट कंस्ट्रक्शन किए थे और दो रिमेनिंग रह गए हैं। इसको इस वीडियो में मैं सॉल्व कर रहा हूँ वेरी इजी मेथड में, साथ ही कंस्ट्रक्शन भी बता रहा हूँ ताकि आप अच्छी तरह समझ सके, क्योंकि बहुत ईजी वे में है जिसको हमको कोई दिक्कत नहीं होगी। कंस्ट्रक्शन भी बहुत आसानी से स्टेप बाय स्टेप करेंगे हम, क्योंकि कंस्ट्रक्शन के लिए अलग टाइम देने की आपको जरूरत नहीं। इसी के अंदर मैं कंस्ट्रक्शन बताऊँगा, एक बार बतलाऊँगा तो आपको समझ में आ जाएगा। और वीडियो को एक से दो बार आप रिवाइंड करिए, एक से दो बार रिवाइंड करके आप चेक कर सकते हैं और ड्रॉ कीजिए, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट है। बोर्ड एग्जाम में कैसे भी आने वाले क्वेश्चन है ये, बोर्ड एग्जाम में कैसे भी आने वाला है। इजी मत लीजिए और मेरे चैनल को लगातार फॉलो कर दीजिए और बहुत प्यार दे रहे हैं, इसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए एक और क्वेश्चन, ट्वेल्थ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। कंस्ट्रक्ट ट्राइंगल साइड, देखिए ट्राई साइड्स लेना है हमको। एक, अ, साइड्स यहाँ पर लिखेंगे हम पहले। साइड्स क्या दे रखा है देखिए यहाँ पे, अ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। एक फोर सेंटीमीटर है, एक फाइव सेंटीमीटर है, एक सिक्स सेंटीमीटर है। कंस्ट्रक्ट इसके बराबर सेम सिमिलर ट्राइंगल एक उतारना है जिसका साइड है two by three corresponding side of the करे, एक एंगल का सेम एंगल दूसरी तरफ भी आना है, इसका करस्पॉन्डिंग एंगल्स लेते हुए हमको ड्रॉ करना है। तो पहला जो हम कर रहे थे उसी तरह इसको भी सॉल्व करना है। देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत इजी वे में बताऊँगा मैं आपको, समझ जाइए। पहले आप पहले क्या कीजिए, फोर सेंटीमीटर इन दोनों में से जो बड़ा है वो आप ले लीजिए एंगल। चलिए मैं एक बड़ा एंगल सिक्स है तो सिक्स ले रहा हूं, इसका नाम दे देंगे ए बी, ए बी। आप इधर कंस्ट्रक्शन स्टेप्स आपसे यहां पे लिखेंगे। First construction, first step A B is a line segment, क्या लिए हम सिक्स सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट ले लिए। अब उसके बाद आपको क्या करना है, फोर सेंटीमीटर इस तरह आपको रखना है, ये आपको, अ, स्केल रखना है। स्केल रखकर आपको जीरो से, ये जीरो है देखिए यहाँ से जीरो से फोर कहाँ तक है आपको लेना है, ये फोर यहाँ तक है, ये फोर आपको दिख रहा है, ये फोर। तो आपको कहीं पर भी रख के बी पे रखिए या ए पे रखिए, ये फोर का एक लाइन इस तरह ड्रॉ करना है, फोर का आर्क। उसके बाद नेक्स्ट लेना है आपको फाइव, देखिए ये, ये, सॉरी यहाँ से ये जीरो है, जीरो से फाइव यहाँ तक होगा, तो इसको थोड़ा बड़ा कीजिए, ये फाइव हो गया। अब इसको बी पे रख के क्या करना है आपको, ए आर कट करना है, इस तरह कट हो गया है। अब इस दोनों को क्या करना है आपको मिलाना है, ये दोनों को मिला लीजिए, एक ट्रायंगल आपका बन जाएगा।
ये ट्राइंगल, ये ट्राइंगल बन गया आपका। अब यहाँ पर आप कंस्ट्रक्शन में आसानी से लिख सकते हो सेकंड स्टेप। आप इसका नाम दे देंगे सी, यहाँ पर ले लेंगे B C is a line segment, क्या हो जाएगा ये 5 centimetre. Third A C is a line segment 4 centimetre. बिल्कुल इजी वाला, इससे इजी और कंस्ट्रक्शन हो ही नहीं सकता, आप चेक कर लीजिए। और 4 सेंटीमीटर बिल्कुल सिंपल वे में। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक एक्यूट एंगल ड्रा करना है आपको, जैसा हम पहले वाले कर रहे थे। ये एक एक्यूट एंगल है, इसको दे देंगे एक्स। नेक्स्ट स्टेप में आप लिख सकते हैं फोर्थ स्टेप में A X is an acute angle, ये ले लीजिए। अब देखिए ये दोनों में बड़ा है 3। मैं इसलिए प-, इससे पिछली वाले वीडियो में कहा था कि अगर न्यूमिनेटर बड़ा है, डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर बड़ा है, डिनोमिनेटर छोटा है तो ट्रायंगल बाहर की तरफ आएगा, न्यूमिनेटर छोटा है, डिनोमिनेटर बड़ा है तो ट्रायंगल अंदर की तरफ आएगा। यहाँ पर देखिए 3 है तो इसको हम इस तरह ले लेंगे, 3 इक्वल पार्ट्स बनाएंगे इसके, 3 इक्वल पार्ट्स। इसको डिवाइड कीजिए आप, देखिए यहाँ से ये नंबर 1, ये नंबर 2, ये नंबर 3, ये नंबर 3, ये 3 इक्वल पार्ट्स हो गए। तो इसके नेम्स लिखेंगे A one, A two, A three, A one, A two, A three. यहाँ पर लिख सकते हैं आप फिफ्थ स्टेप में आसानी से A X is divided equal, divided equal 3 parts. वो पार्ट्स कौन से हैं, that is A, A one, A one, A two, A two, A three, ये आपके इक्वल 3 पार्ट्स। अब देखिए ये, ये, ये तीनों भी कंस्ट्रक्शन हो गए, 3 भी कंस्ट्रक्शन, अब बच रहा 2। अब 2 के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहां से पहले ये लाइन आपको ड्रॉ करना पड़ेगा, तो सॉरी डिनोमिनेटर 3, 2 नहीं 3 से आपको ये लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा। ये ट्राइंगल अंदर की तरफ आएगा, ये 3 से इस तरह आप ड्रॉ करें। अब बच रहा रिमेनिंग 2, ये 2 बच जा रहा, तो 2 के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको यहां से एक इस तरह आर्क लेना पड़ेगा, इसको 2 पर रखकर इस तरह आर्क ड्रॉ करें, फिर ये दोनों को नाप लेना है आपको, ये दोनों ये बराबर है, और दोनों के बाद यहां पर आपको रखकर ये आर्क को कट करना है इस तरह, इस तरह कट करें। देखिए ये लाइन कहां पर मिल रही है, यहाँ पर ये 2 से ये लाइन से ये लाइन को आपको ड्रॉ करना पड़ेगा, ये इसको आप देना पड़ेगा ई और A B C D D. Construction में आप लिख सकते हैं आसान से, एक स्टेप और बढ़ गया आपका seventh, A two connected with D. इसका शेडो आ गया। अब इसका आने के लिए आपको आसान है, कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। आपको यहाँ पर एक आर्क लेना पड़ेगा। एक आर्क इस तरह ले लीजिए, ये आर्क यहाँ पर रखिए, यहाँ पर रखकर ये आर्क इस तरह ड्रॉ करें हम। इसको नाप लीजिए ये दोनों को इस तरह बराबर नाप लिए, ये लाइन पर रख के इसको कट कीजिए। कट करके ये लाइन से आपको ये लाइन को ड्रॉ कीजिए, ये लाइन इसको दे देंगे ई। देखिए इजीली, बिल्कुल सिंपल, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर चेक करना है, अगर न्यूमिनेटर छोटा है डिनोमिनेटर बड़ा है तो ट्रायंगल अंदर की तरफ, देखिए ये अंदर आया, इससे पहले वाले क्वेश्चन में बाहर आ गया। तो यहाँ पर आप सेवेंथ स्टेप लिख सकते हैं, D is connected with E. Construction आपको नया कुछ नहीं करना है, जो आप सॉल्व कर रहे हैं उसी को लिखना है। तो इस तरह आप सॉल्व कर सकते हैं इजीली। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए कंस्ट्रक्ट आइसोसेलेस ट्रायंगल उतारना है जिसका बेस 8 सेंटीमीटर और ऑल्टीट्यूड, ऑल्टीट्यूड हाइट को कहते हैं, याद रखना है आपको। अ, एक क्वेश्चन ट्वेल्थ है, बेस 8 सेंटीमीटर और ऑल्टीट्यूड 4 सेंटीमीटर लेते हुए, और इसका रेशियो भी दे, दे रखा है। देखिए रेशियो है one is to one by two times, one is to one integer one by two times. ये आपका क्वेश्चन है। चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। थोड़ा डिफरेंस है, थोड़ा ज्यादा नहीं, थोड़ा डिफरेंस है। देखिए यहाँ पर हमको बेस कह रहा है, ये बेस कहने की वजह से ये बेस आपको लेना पड़ेगा, 8 सेंटीमीटर का बेस लेना पड़ेगा। ये 8 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर ए बी, 8 सेंटीमीटर। इसका कंस्ट्रक्शन लिखेंगे। First step, first step A B is a line segment 8 centimetre, ये फर्स्ट स्टेप हो गया। अब आगे देखिए यहां पर क्वेश्चन ऑल्टीट्यूड कह रहा है तो इसको हाइट लेना है। हाइट लेने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, देखिए ये लाइन पे रख के डिवाइडर ए पे पहले रख के क्या कीजिए, ये मोर देन हाफ ले लीजिए, ये लाइन के आधे से ज्यादा, ये लाइन सपोज हाफ यहां तक है समझिए, इससे थोड़ा आगे लेकर एक आर्क इस तरफ ड्रा कीजिए, एक आर्क इस तरफ ड्रा कीजिए। फिर उसी तरह यहां पर रखिए पेंसिल, उसके बाद बी पे रखेंगे हम, ये बी पे रखेंगे, बी पे रख के आर्क कट करेंगे, ए आर्क को कट करेंगे, इस तरह आपका फिगर बन जाएगा। ये फिगर आपका बन गया, समझ में आ रहा। तो पहले क्या करें हम, इस तरह ये ए पे रखे, ए पे रख के मोर देन हाफ ले लिए, मोर देन हाफ लेके क्या करें, आर्क इस तरफ आर्क इस तरफ आर्क ड्रॉ करें। फिर एज इट इज इसको डिस्टर्ब नहीं करें डिवाइडर को, कंपास को यहां पर रख के ये दोनों आर्क को कट करें। समझ आ रहा आपको।
हम लोग मोर देन हाफ, देखिए ये लाइन सपोज यहाँ तक हाफ है समझिए, तो हम क्या करें, यहाँ से थोड़ा ज्यादा लेकर ए आर आर कट करें, उसके लिए इससे ए आर को कट करें। ए आर कट करे बाद ये दोनों को हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। यहाँ पर से एक लाइन हम ड्रॉ करें, करेक्ट है। ये लाइन ड्रॉ करे बाद आप क्या कीजिए, ये जो एक्स्ट्रा लाइन है, एक्स्ट्रा लाइन को आप डिलीट कर दीजिए। चलिए इरेजर नहीं है इसलिए डिलीट नहीं कर रहा, ये हो गया आपका। अब आपको क्या करना है, ये फोर सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर यहां पर है, फोर सेंटीमीटर ऑल्टीट्यूड का मतलब क्या है, यहां से आपको फोर सेंटीमीटर नापना है। ये फोर सेंटीमीटर, ये हो गया आपका फोर सेंटीमीटर। यहां पर ये सेंटर में रखकर एक लाइन आपको मानना है, ये लाइन। अब आपको क्या करना है, ये लाइन से दो ट्रायंगल्स को जोड़ना है। ये आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गया, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल, शेप देखिए आइसोसेलेस ट्रायंगल, इसका शेडो भी ये आइसोसेलेस ट्रायंगल, ये बन गया आप आइसोसेलेस ट्रायंगल। तो आपका कंस्ट्रक्शन लिख सकते हैं यहाँ पे। सेकंड स्टेप, यहां पर take more than half, more than half of the line on A, take arc, अपनी मर्जी से लिख सकते हैं। उसी तरह सेम बी पर लेके भी आर्क लिख सकते हैं। और उसके बाद यहां पर आप दे देंगे, ये सपोज बी, इसको दे देंगे C, C is an altitude angle लिख सकते हैं आप यहाँ पे, C is an altitude angle, ये आप लिख लिए। अब देखिए उसके बाद ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है, वन इंटीजर वन बाई टू, इसको सिंपल में बनाएंगे, वन टू ज़ा two plus one three by two हो जाएगा ये, ये थ्री बाई टू। यहाँ पर बड़ा नंबर है थ्री, छोटा नंबर है टू, तो थ्री के क्या करने है, आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, सबसे पहले इसका एक लाइन लेना पड़ेगा, एक्यूट एंगल आपको लेना पड़ेगा। ये हो गया एक्यूट एंगल। यहाँ पर कंस्ट्रक्शन स्टेप में आप लिख सकते हैं फोर्थ वाला, क्या लिखेंगे, A X is an acute angle, ये एक्यूट एंगल। अब देखिए यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर है थ्री, तो आपको क्या करना है, डिवाइडर के थ्री इक्वल पार्ट्स, ये, ये डिवाइडर है, एक अंदाजे से इस तरह ले लिए। अब आपको क्या करना है, ये लाइन पे थ्री इक्वल पार्ट्स आपको डिवाइड करना है, एक दो ये तीन, थ्री इक्वल पार्ट्स डिवाइड करने के बाद ये लोगों के नेम्स लिखना है, A one A two A three. अब यहां पर आपको क्या करना है, फिफ्थ में यहाँ पे that is, that is A A one A one A two A two A three, इस तरह आप ले लिए। अब देखिए यहां पर डिनोमिनेटर में है टू है, मैं इससे पहले भी कहा था डिनोमिनेटर को आपको देखना है, ये टू है तो आपको टू से जोड़ना पड़ेगा यहां पर आपको ये लाइन को, ये लाइन टू से जोड़ देंगे, ये हम टू से जोड़े लाइन। अब रिमेनिंग बच गया थ्री, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं six step A two is connected with B, ये हो गया। अब देखिए अब बच रहा है यहाँ पर से आपका थ्री, तो थ्री लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एप जैसा लिए हम पिछले एक, यहाँ पर एक एंगल बनाना पड़ेगा, इसको कट करने के लिए थ्री पे भी एक एंगल बनाना पड़ेगा, एंगल बनाए, फिर इसको नापना पड़ेगा आपको, नाप के यहाँ से इसको कट करना पड़ेगा आपको। यहाँ पर कट नहीं हो रहा है तो इसलिए आपको यहाँ पर दोबारा रख के एंगल को बड़ा करना पड़ेगा, कट हो जाएगा ये। ये आप नाप के बराबर लेना पड़ेगा आपको, यहाँ से ये एंगल पर रख के कट करना है, यहाँ कट हो रहा है ये। अब देखिए इसको क्या करना पड़ेगा, मिलाने के लिए लाइन को इंक्रीज करना पड़ेगा। ये लाइन अगर ले लेंगे तो आप इस तरफ आ जाएगी, तो इसलिए बी वाले को हम इंक्रीज करेंगे डी तक, इसको हम इंक्रीज करेंगे कहाँ तक लेंगे, डी तक। तो इसका एक और स्टेप बढ़ गया, यहाँ पर आप लिख सकते हैं सिक्स्थ वाला seventh step B is increased, increased sorry increased at D, यहाँ तक आप लिख सकते हैं। अब चलिए इसको हम जोड़ देंगे। देखिए ये लाइन यहाँ पर से टच हो रहा तो ए थ्री पे रख के एक लाइन ये आ जाएगी, इसको दे देंगे हम ई। यहाँ पर कंस्ट्रक्शन में आप लिख सकते हैं number A, step number ninth, A three is connected with E. बहुत सारा देखिए मैं इजी इजीली बता रहा हूँ, चाहे तो आपको बहुत टफ कंस्ट्रक्शन भी बता सकता था, लेकिन याद रखना मुश्किल होगा, सिर्फ इजीली बता रहा हूँ। अब ये लाइन से ये लाइन को कंस्ट्रक्शन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से एक लाइन आर्क लेना पड़ेगा आपको, एंगल, वो एंगल को रखने के लिए यहाँ पर से आपको एंगल बनाना पड़ेगा। फिर ये दोनों आपको नापना पड़ेगा, ये दोनों नाप लिए हम, ये दोनों को यहाँ पर कट करें हम। कट करने के बाद ये लाइन को थोड़ा इंक्रीज आपको करना पड़ेगा, ये लाइन इस तरह ले लेंगे, इसको नाम दे देंगे एफ। तो कंस्ट्रक्शन में यहाँ पर आप लिख सकते हैं tenth step C is increased at F, इस तरह आप लिख सकते हैं। अब ये लाइन ई वाली लाइन को ये लाइन से आप जोड़ देना है, यहाँ से ई वाली लाइन, इसको दे देंगे जी। यहाँ पर लिख सकते हैं E connected at G, last step eleventh step E is connected at G. इस तरह आपका करेक्ट कंप्लीटली कंस्ट्रक्शन हो गया। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा, अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिए। Best of luck all the students.